कभी सिस्कियां तो कभी फूट फूट कर रोने की आवाज ऐसे तो सिनेमा घर के अंदर अंधेरे में किसी का चहरा नजर नहीं आ रहा था लेकिन जब 72 mm के पर पर दे कश्मीर फाइल्स फिल्म का एक एक पन्ना खुलता है तो ऐसा लगता है कि दशकों पुराने घाव से आज भी खून रिस रहा हो जी हाँ गाईज पिछले 32 सालों से इंसाफ की लड़ाई लड़ रहे कश्मीरी पंडितों पर बनी दे कश्मीर फाइल्स कोई फिल्म नहीं है बल्कि वो सच्चाई है जिसे देखने के बाद ऐसा कोई शक्स नहीं होगा जिसे रोना ना आया हो कश्मीर जेनोसाइट पर बनी इस फिल्म को लोग काफी अच्छे रिव्यूस दे रहे हैं और हर कोई विवेक अगरी होतरी के निर्देशन में बनी इस फिल्म की तारीफ कर रहा है पपली की नहीं बलकि देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी जी ने भी इस फिल्म की स्टार कास्ट और डेरेक्टर से मिलके फिल्म की खूब तारीफ की है Guys, क्या आपने इस फिल्म को देखा है और अगर नहीं तो जरूर देखें Always remember, forgive the people but don't forget what has happened ऐसी amazing videos के लिए share, subscribe and like फिल तगली वीडियो में